कोई बोले सत्य का अनुभव होता है, बस आपको नहीं हुआ, इसीलिए आप नकारते रहते हो, तो बात समझ ही नहीं रहा है। सत्य की परिभाषा ही क्या है? एको अहम द्वितीयो नास्ति, वही भर है, दूसरा नहीं है। जब दूसरा नहीं तो उसका अनुभव कौन लेगा? पर लोग कहते हैं कि नहीं, हमें तो सत्य का अनुभव हुआ है या मुक्ति का अनुभव हुआ है या समाधि का अनुभव हुआ है। अरे बाबा, जब सत्य होता है तो सत्य ही होता है, और सत्य से लौट के नहीं आया जाता। हम्म, एक तरफा मार्ग है, वहाँ जाके कोई लौटता नहीं है। तुम कैसे लौट करके आ गए वहाँ का हाल सुनाने के लिए? सत्य कोई बगल का मोहल्ला है कि गए थे, थोड़ा मटर गश्ती करी और वहाँ से लौट के बता रहे हो वो जो हरा वाला घर है ना, वहाँ बढ़िया अनुभव होता है। सत्य ऐसा थोड़ा ही है। हम्म, कहें कबीर सत्य वह पथ है जहाँ फिर आना और जाना नहीं, जो गया सो लौट के नहीं आया। तभी तो लोग जाते नहीं। <laughs> जो गया वो लौट कर नहीं आया। तुम कैसे लौट कर आ गए अपना अनुभव बताने के लिए? तुम कौन हो? वास्तव में तुम अपना कोई सपना बता रहे हो। ये सब जो समाधि के अनुभव और इधर उधर की बातें हैं, दिव्य अनुभूतियां, पारलौकिक तरंगें, हम्म, जादुई प्रकाश, ये सब क्या है? ये मन के भ्रम है। सब अनुभव तो मन को ही होते हैं ना। मन तो सक्रिय ही था, अनुभव ले रहा था। जब मन सक्रिय ही था, अनुभव ले रहा था, तो कौन सी समाधि? समाधि का तो मतलब है कि वहां पर स्मृति भी निष्क्रिय हो जानी है, तो तुम कैसे बच गए? इसीलिए समाधि कोई अवस्था नहीं होती। अवस्थाएं चलती रहती हैं, अवस्थाओं के नीचे समाधि होती है। लोगों ने क्या करा है कि समाधि को भी अवस्था बना लिया है। समाधि को भी अवस्था बना लिया है। समाधि तब है जब मन शांत है, ऊपर ऊपर से अपना जो कार्यक्रम है प्रकृति का वो चल रहा है, प्रकृति का कार्यक्रम चल रहा है। अहम प्रकृति से विलग होकर के आत्मा में शांत है, ये समाधि है। यही सहज समाधि है। बाहर अपना कार्यक्रम चलने दो, भीतर हम हैं। तो समाधि कोई विशिष्ट अनुभव नहीं होता कि 23 मार्च को फलाने बुधवार प्रातः साढ़े पाँच बजे मुझे ठीक साढ़े चार मिनट के लिए समाधि लगी थी। तुम कोई बीमारी बता रहे हो क्या? कोई हादसा बता रहे हो? क्या बता रहे हो?
कि साढ़े चार मिनट के लिए फलाने दिन फलानी जगह पर ऐसा हुआ था। ऐसे नहीं होता समाधि वगैरह। ये सब अनुभव अनुभव मात्र है और सब अनुभव अहंकार को ही होते हैं। और अहंकार जब तक अनुभव ले रहा है तब तक वो अहंकार मात्र है। जब तक अनुभवों में उसकी रुचि बनी हुई है, जब तक वो किन्हीं खास अनुभवों को समाधि इत्यादि का नाम दे रहा है, तब तक वो बहुत जड़ अहंकार है, बड़ा मूर्ख अहंकार है। हम्म? समाधि समझ लो ऐसी है जैसे हृदय का धड़कना। हम्म? ऐसी होनी चाहिए समाधि। बाहर बाहर क्या हो रहा है? बात कर रहा हूं, सोच ही नहीं रहा अपने दिल के बारे में, वो चुपचाप पीछे अपना काम कर रहा है, लगातार और चुपचाप। ये समाधि की बात है, निरंतर और मौन। उसमें क्या होती हैं दो बातें? निरंतरता और मौन, जैसे दिल के धड़कने में। तुम ये थोड़ी कह सकते हो मुझे दिल के धड़कने का चार मिनट के लिए अनुभव हुआ, तो कुल चार ही मिनट धड़का तुम्हारा दिल, बड़े जबरदस्त मुर्दे हो फिर तो। दिल तो लगातार धड़के ना। तो समाधि ऐसी है, वो लगातार रहे और बाहर बाहर कार्यक्रम चलता रहे। और बाहर बाहर का कार्यक्रम सुचारू रूप से चल ही इसीलिए रहा है क्योंकि भीतर दिल मौन धड़क रहा है। ये समाधि है।